हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Aapki Apni Rasoi में। आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ हरे मटर की पराठे की रेसिपी। हरे मटर की पराठे बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर फटाफट से रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गैस पर एक बर्तन चढ़ाएँगे और उसमें दो टेबल स्पून oil ऐड करेंगे। इसमें ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत नहीं होती है। इसके बाद हम इसमें हाफ टेबल स्पून जीरा ऐड करेंगे और 10 से 12 कली लहसुन ऐड करेंगे इसमें। इसके बाद इसमें हरी मिर्च ऐड कर लेंगे। तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लहसुन और हरी मिर्च भुनने के बाद हम इसमें हरे मटर ऐड करेंगे। आप कोई सा भी मटर का यूज कर सकते हैं। इस समय मटर का सीज़न है तो आप फ्रेश मटर का ही इस्तेमाल करिए, पराठे ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे। मैंने यहाँ पे दो कटोरी मटर लिया है, इसको हम ऐड कर देंगे। मटर को ऐड करने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मटर को दो मिनट के लिए ऐसे ही भुनने देंगे। इसके बाद हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मटर को भुनते हुए लगभग दो से तीन मिनट तक हो चुके हैं। अब हम इसमें मसाले ऐड कर लेते हैं। तो हाफ टेबल स्पून धनिया पाउडर ऐड करेंगे और हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। हाफ टेबल स्पून degi mirch ऐड करेंगे, इससे बहुत बढ़िया सा कलर आएगा। हाफ टेबल स्पून जीरा पाउडर ऐड करेंगे। हाफ टेबल स्पून garam masala powder add करेंगे और half table spoon chaat masala powder add करेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और नमक ऐड करने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इस पर लीड लगा देते हैं ताकि मटर जो है अच्छे से पक जाए। इसको पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, लगभग पाँच से सात मिनट तक लगेंगे इसको पकने में। तीन से चार मिनट ढक्कन लगाकर पकाने के बाद उसके बाद हम ढक्कन हटा देंगे ताकि इसका पानी जो है अच्छे से सूख जाए।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा मटर जो है अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें फ्रेश हरी धनिया की पत्ती ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ठंडे होने के लिए रख देंगे हम। ठंडा होने के बाद इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा मटर जो है ठंडा हो चुका है। अब हम मटर को ग्राइंड कर लेते हैं और इसको बहुत ज़्यादा बारीक ग्राइंड करना नहीं होता है और हल्का सा दरदरा ही ग्राइंड करते हैं इसको। इसको हम साइड में रखते हैं और चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। अब हम पराठा का डो लगा लेते हैं। तो पराठा का डो लगाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। इसके बाद हम इसमें वन से two table spoon oil add कर लेंगे और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे और इसके बाद हम इसमें अजवाइन ऐड कर लेंगे और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके एक सॉफ्ट डो लगाएंगे। अगर आप Stuffing वाला कोई सा भी पराठा बना रहे हों तो पराठे का डो सॉफ्ट ही रखें, इससे हमारे पराठे अच्छे से रोल हो पाते हैं और Stuffing जो है पूरे पराठे में इक्वल रहती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पराठे का सॉफ्ट डो लगाकर तैयार कर लिया है। अब हम इसको ढककर पाँच मिनट के लिए रेस्ट पर रख देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा आटा जो है अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम पराठे बना लेते हैं। तो इसको हम वापस से एक बार और नीड कर लेंगे, ज़्यादा नीड नहीं करना है, बस एक बार हम इसको अच्छे से रोल करके रख देंगे। पराठा बनाने के लिए यहाँ पर हम एक छोटा सा लोई लेंगे और इसमें सूखा आटा लगा लेंगे और अंगूठे से अंदर की तरफ प्रेस करते हुए बॉल की तरह से बना लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बॉल की शेप में बना लिया है इसको। अब हम इसमें वन टेबल स्पून Stuffing रखेंगे और साइड साइड से हल्का हल्का सा मोड़ के हम लोई को बंद कर देंगे। अगर आप मेरे बताए हुए टिप्स एंड trick को फॉलो करेंगे तो आपके पराठे जो है बिल्कुल परफेक्ट बनेंगे। अब हम इस पर सूखा आटा लगा लेंगे और इसको हल्के हाथ से रोल करेंगे। इसको हमें टाइटली रोल नहीं करना है। अगर आप टाइट रोल करेंगे तो Stuffing जो है बाहर आ जाएगा और पराठे फट जाएंगे। तो इसको हमें हल्के हाथों से ही रोल करना होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पराठे को रोल कर लिया है। तो चलिए अब हम पराठे को सेक लेते हैं। तो पराठा सेकते समय हम फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे, फ्लेम को हाई नहीं करेंगे वरना हमारा पराठा जो है जलने लगेगा। और बीच बीच में पराठे को पलटते रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक साइड से इसको सेक लिया, दूसरे साइड पलट दिया है। दूसरे साइड थोड़ा सा और पकने देंगे। अब हम इस पर घी लगा देते हैं।
पराठे पर घी लगाते वक्त फ्लेम को लो रखें, वरना पराठा जो है जलने लगता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक साइड से घी लगा दिया है, दूसरे साइड भी घी लगा देंगे और पराठे को उलट पलट कर सेकते रहेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी ज़रा से भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए, इससे मेरी आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेंगे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पराठे को बहुत अच्छी तरीके से सेक लिया है और ये पराठे बहुत ही क्रिस्पी एंड टेस्टी बना हुआ है। तो इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ओके बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं ऐसी टेस्टी रेसिपी के साथ अगली वीडियो में।